tasty चटपटा मसालेदार गोभी का अचार आज हम बनाने जा रहे हैं। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ बहुत ज़्यादा tasty और एकदम यूनिक तरीके से गोभी का अचार। फूल गोभी का आज हम अचार बनाएंगे। तो चलिए बिना ज़्यादा देर किए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और आप हमारी हर नई वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो ये स्वादिष्ट चटपटा मसालेदार गोभी का अचार बनाने के लिए यहाँ मैंने एक गोभी का फूल लिया है। ये लगभग आधा किलो के करीब ये गोभी का फूल है। इसे मैंने एकदम अच्छे से वॉश कर लिया है और अब हम इसे कट कर लेंगे। इसके नीचे का जो ये डंठल है उसे हम हटा लेंगे और इस गोभी को हम इस तरह से कट कर लेंगे। इसके जो फूल है एक एक फूल को हम इस तरह से अलग कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से इस पूरी गोभी को हम कट कर लेंगे। और ये देखिए ये पूरी गोभी को हमने कट कर लिया है। यहाँ मैंने गैस पर एक पतीला लिया है और इसमें मैंने ऐड किया है वन एंड हाफ कप पानी, यानी कि डेढ़ गिलास के करीब मैंने इसमें पानी लिया है। पानी को हम गर्म होने देंगे। जैसे ही पानी गर्म हो जाता है इसमें उबाल आ जाता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। साथ ही हम इसमें गोभी भी ऐड कर लेंगे जो हमने कट करके रखी हुई थी। इससे क्या होगा, इस गोभी में जितनी भी इम्प्योरिटीज़ होगी या फिर कोई कीड़ा होगा तो वो भी निकल जाएगा। लेकिन हमने एकदम फ्रेश गोभी ली है और एकदम बढ़िया गोभी ली है तो इसमें कीड़ा नहीं है, अगर फिर भी होगा तो निकल जाएगा। इस तरह से आपको गोभी को गर्म पानी में डाल देना है और जैसे ही इसमें उबाल आता है गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। उबाल आने तक हम इसे गर्म पानी में रहने देंगे। गैस की फ्लेम को हमने फुल कर रखा है और कुछ ही देर में आप देख पाएंगे कि इसमें उबाल आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इस गोभी को हम निकाल लेंगे। गोभी आप देख सकते हैं एकदम साफ हो गई है, कितनी क्लियर दिख रही है। इसे हम एक प्लेट में फैला लेंगे इस तरह से निकाल करके। इस तरह से उबाल आने तक गर्म पानी में रखने से ये जो गोभी है वो हल्की सॉफ्ट हो गई है और एकदम क्लीन भी हो गई है। और अब हम इसे धूप में सुखा लेंगे जब तक कि इसमें जितना भी मॉइस्चर है, जितना भी पानी है वो एकदम अच्छे से ख़त्म ना हो जाए, तब तक हम इसे धूप में रख देंगे। एक सूती कपड़ा बिछाकर इसे हम एकदम अच्छे से धूप में सुखा लेंगे। तब तक हम अचार बनाने के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने गैस पर एक पैन लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच मेथी दाना और चार चम्मच सौंफ ऐड कर लेंगे। अचार के लिए जो मोटी सौंफ आती है वो मैंने यूज़ की है, जो आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखते हुए इसे हम इस तरह से लगातार चलाते हुए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। लगभग एक मिनट तक हमने मेथी दाना और सौंफ को हल्का रोस्ट कर लिया है और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और इसी गर्म पैन में हम ऐड करेंगे साबुत धनिया। तीन चम्मच मैंने इसमें साबुत धनिया ऐड किया है। साथ ही मैं इसमें एक चम्मच जीरा डाल लूँगी और दस से पंद्रह मैं साबुत काली मिर्चें ऐड कर रही हूँ। आधा चम्मच हम इसमें अजवाइन भी ऐड कर लेंगे। अजवाइन बहुत अच्छा टेस्ट देगी अचार में और हेल्थ के लिए भी बहुत बढ़िया रहती है। इन सभी मसालों को हम इस गरम पैन में हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हम ऑन कर लेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर लगभग पंद्रह से तीस सेकंड के लिए हम इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। हल्का रोस्ट कर लेने के बाद गैस की फ्लेम को हमें ऑफ कर देना है और इसमें हम ऐड कर लेंगे दो चम्मच बनारसी राई, जिसे हम तड़के में डालने के लिए यूज़ करते हैं। बस वही बनारसी राई हमें इसमें ऐड करनी है और इसे भी हम इन गरम मसालों के साथ हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। राई डालने के बाद हमें इन्हें ज़्यादा रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, मैं यहाँ पर मसालों को रोस्ट कर रही हूँ। आप चाहें तो मसालों को रोस्ट करने के बजाय मसालों को हल्की धूप भी दिखा सकते हैं ताकि इनकी जो नमी है वो दूर हो जाए। हमें सिर्फ इसलिए रोस्ट करना होता है ताकि मसालों में बिल्कुल भी नमी ना रहे और जिससे आपका अचार जो है वो लंबे समय तक चले, ख़राब ना हो, इसलिए हम इन्हें हल्का रोस्ट करते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई मसाले। मैं इसमें वन फोर्थ टी स्पून हम इसमें हींग ऐड कर लेंगे। हींग का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अचार में, इसलिए मैं इसमें हींग ऐड कर रही हूँ। अगर आप नहीं खाते हैं हींग तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं, लेकिन अचार में तीखा जो है वो थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा लगता है, इसलिए मैं इसमें तीन चम्मच भर करके लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। साथ ही हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर रहे हैं और दो चम्मच मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। और अब हम इन ड्राई मसालों को भी इन बाकी मसालों के साथ गर्म पैन में हल्का सा रोस्ट कर लेंगे ताकि इन मसालों में भी बिल्कुल भी नमी ना रहे। गर्म पैन में कुछ देर तक चला लेने के बाद इसे हम साइड में रख देते हैं। ये जो मसाले हैं वो एकदम अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। यहाँ मैंने एक मिक्सर जार लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे हमारे रोस्ट किए हुए मसाले। मसाले जो हमने रोस्ट किए थे वो एकदम अच्छे से ठंडे हो गए हैं। ठंडे होने के बाद ही हम इसे मिक्सर जार में डालना है पीसने के लिए। रोस्ट किए हुए मसालों को हम इस मिक्सर जार में डाल लेंगे। सारे मसाले नहीं डालने हैं, थोड़े से मसाले हम बचा करके रख लेंगे जिसे हम अचार में साबुत डालेंगे, क्योंकि साबुत मसालों का भी अचार में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो कुछ मसाले हम पीस करके डालेंगे और कुछ मसाले हम साबुत पीस अचार में डाल देंगे, जिससे सभी चीज़ों का एकदम अच्छा और यूनिक फ्लेवर आए इस अचार में। और इसी के साथ हम इसमें जो हमने बाद में मसाले रोस्ट करके रखे हुए थे गरम पैन में, उसे भी हम इनमें डाल लेंगे, इस मिक्सर जार में डाल लेंगे। ये मसाले हमें सारे डाल देने हैं मिक्सर जार में, सिर्फ सौंफ और मेथी दाना को ही हम साबुत रखेंगे और मिक्सर को बीच-बीच में रोककर चलाते हुए इन मसालों को हम दरदरा पीस लेंगे। और जो गोभी हमने धूप में सुखाने के लिए रखी हुई थी वो एकदम अच्छे से सूख गई है, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहा है, बिल्कुल भी पानी नहीं रहा है। आप देख सकते हैं एकदम से अच्छे से सूख गई है। इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और जो हमने मसाला पीस करके तैयार किया है वो भी आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से हमने इसे पीस लिया है, बिल्कुल दरदरा पीसा है, एकदम बारीक भी नहीं पीसा है। इन पीसे हुए मसालों को हम इस बाउल में ऐड कर लेंगे गोभी के साथ और साथ ही जो हमने साबुत मसाले रखे थे थोड़े से वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और इन मसालों को हम इस गोभी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो गोभी पर एकदम अच्छे से कोट हो जाएं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप सरसों का तेल, जिसे मैंने एकदम अच्छे से गर्म करके ठंडा कर लिया है, एकदम भाप निकलने तक गर्म किया है और फिर उसे एकदम गुनगुना कर लिया है, एकदम अच्छे से ठंडा कर लिया है। उसके बाद मैंने इसे अचार में ऐड किया है और ऑयल ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे राई दाल। जो नॉर्मल राई होती है, पीली वाली राई, उसकी ये दाल होती है, वो मैं इसमें एक चम्मच ऐड कर रही हूँ। ऑयल और राई दाल डालने के बाद हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं सभी मसाले गोभी पर एकदम अच्छे से कोट हो गए हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कलौंजी। अमचूर पाउडर डालने से एकदम चटपटा टेस्ट आएगा अचार में, साथ ही कलौंजी भी बहुत अच्छा टेस्ट देती है अचार में। और ये कलौंजी हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहती है। इन्हें भी हम इस अचार में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी मसालों को इस गोभी में अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसे हम ढक करके एक दिन के लिए साइड में रख देंगे, जिससे गोभी में इन सभी मसालों का अच्छे से टेस्ट आ जाए। एक दिन के बाद आप इस अचार को देख पाएंगे कि कितना बढ़िया लग रहा है ये अचार। अब हम इस अचार को एक जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ मैंने एक कांच का जार लिया है, आप चाहें तो इसकी जगह मिट्टी का बर्तन भी ले सकते हैं या फिर आप इसकी जगह प्लास्टिक का बर्तन भी ले सकते हैं, लेकिन कांच के जार में ये अचार ज़्यादा लंबे समय तक चलेगा और ख़राब नहीं होगा। इस कांच के जार को मैंने एकदम अच्छे से साफ़ कर लिया है, साथ ही इसे कुछ देर तक धूप में भी रख लिया है ताकि इसमें बिल्कुल भी जम्स ना रहे और ना ही बिल्कुल नमी रहे। और अब हम इस अचार को इस जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। एक बार आप सभी इस तरह से इस अचार को ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा, यकीन मानिए आपको और आपके परिवार को ये बहुत पसंद आएगा। एकदम खट्टा चटपटा मसालेदार अचार बनेगा, एक बार आप खाएंगे तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और अगर आप इस अचार को बनाने में कुछ कुछ बातों का ध्यान रखेंगे, जैसे बिल्कुल भी नमी नहीं रहनी चाहिए किसी भी चीज़ में और एकदम साफ़ बर्तनों का और साफ़ हाथों का यूज़ करना है, तो अगर आप इन सभी छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपका ये अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और काफ़ी लंबे समय तक चलेगा। और आप देख सकते हैं ये पूरा अचार मैंने इस जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। मैंने यहाँ पर एक कप ऑयल को एकदम अच्छे से गर्म करके भाप निकलने तक गर्म कर लिया है और फिर उसे एकदम अच्छे से ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद हम इस अचार में डाल लेंगे। तेल डालने से ये अचार काफ़ी लंबे समय तक चलेगा। आप चाहें तो इस अचार को सालों साल तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और जैसे जैसे ये पुराना होता जाएगा इसका जो टेस्ट है वो और भी बढ़ता जाएगा। आप इस अचार में विनेगर भी डाल सकते हैं जिससे ये अचार ख़राब नहीं होगा। और अब हम इस अचार के ऊपर इस तरह से एक सूती कपड़ा बांध देंगे और इसे ढक करके छः से सात दिन के लिए धूप दिखाएंगे। रोजाना हमें इसे लगभग एक से दो घंटे की धूप दिखानी है, पूरा दिन धूप में नहीं रखना है, बस एक से दो घंटे की धूप दिखा दीजिए इस अचार को। सात दिन के बाद ये अचार खाने के लिए एकदम अच्छे से रेडी हो जाएगा और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट अचार बनकर के तैयार होगा। तो दोस्तों I hope आपको हमारी गोभी के अचार की रेसिपी पसंद आई हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और आप हमारी हर नई वीडियो को सबसे पहले देख सकें। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके हर डाउट को जरूर क्लियर करूंगी। साथ ही फ्रेंड्स अगर आप मुझसे कोई और नई रेसिपी भी जानना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं वो नई रेसिपी भी आप सभी के लिए ज़रूर लाऊंगी। तो चलिए दोस्तों आप इस स्वादिष्ट चटपटे मसालेदार अचार का मजा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।